नमस्कार बच्चों, मैं हूं आपकी दोस्त Phoolkumari और आज के वर्ग में मैं आपको एक कहानी सुनाने वाली हूं।
कहानी? ये सुनाओ सुनाओ, कहानी सुनाओ।
सुनाती हूँ, सुनाती हूँ, परंतु उससे पहले आप मेरे एक प्रश्न का उत्तर दीजिए।
पूछो पूछो।
इस दुनिया में समझदार आदमी कौन होता है? जो पढ़ा लिखा हो या फिर जो अनपढ़ हो?
दीदी ये भी कोई पूछने की बात हुई, पढ़ा लिखा इंसान ही तो समझदार होता है।
अच्छा, क्या ये जरूरी है? चलो जानते हैं आज की इस कहानी में, जिसका शीर्षक है विद्या पर घमंड।
विद्या पर घमंड, शुरू करो कहानी।
इतने अधीर न हो, शुरू करती हूँ, सुनो। बहुत पुरानी बात है, एक गांव में चार मित्र रहते थे। उनमें से तीन पढ़े लिखे शास्त्रों के ज्ञानी थे, परंतु चौथे ने शिक्षा ग्रहण नहीं की थी, वह अनपढ़ ही था। एक दिन मित्रों ने धन कमाने परदेश जाने का मन बनाया। तीनों शास्त्र निपुण मित्र चौथे से बोले।
मित्र, तुम तो ठहरे अनपढ़, हम तो शास्त्रों के दम पर कमाई कर लेंगे, पर तुम जाकर क्या करोगे?
इस पर चौथा मित्र बोला।
अनपढ़ तो हूं, शास्त्रों का ज्ञान भी नहीं, परंतु मुझ में बुद्धि तो है। मैं अपनी बुद्धि के बल पर कुछ न कुछ तो कर ही लूंगा। मैं भी चलूंगा तुम्हारे साथ।
इस पर अपने आप को महाज्ञानी समझने वाले मित्र हंसते हुए बोले।
<laughs> मित्र हो तो मना तो नहीं कर सकेंगे, पर फिर कह रहे हैं तुमसे कुछ ना होगा। <laughs>
अगले दिन पौ फटते ही, यानी सूरज निकलते ही, चारों मित्र जंगल की ओर चल पड़े। जंगल पहुंचते ही उनमें से एक पढ़ा लिखा मित्र अपने अनपढ़ मित्र का उपहास करते हुए फिर बोला।
मित्र, तुमने सोच लिया है ना, परदेश अनपढ़ लोग नहीं जाते हैं, कहीं वहां जाकर तुम बाद में न पछताओ।
इस पर अनपढ़ मित्र ने जवाब दिया।
मित्र, तुम्हारी तरह मुझे पढ़ाई का अवसर तो न मिला, परंतु जिस प्रकार तुम्हें अपने शास्त्रों के ज्ञान पर विश्वास है, उसी प्रकार मुझे भगवान की दी बुद्धि पर विश्वास है। अगर मैं उसका सही इस्तेमाल करूंगा तो मैं भी जीवन में तुमसे पीछे नहीं रहने वाला।
जवाब सुन तीनों शास्त्र निपुण मित्र ठहाका लगाकर हंसे और चारों ने यात्रा जारी रखी। कुछ दूर चलने के बाद रास्ते में उन्हें बहुत सारी हड्डियां पड़ी हुई मिली। तीनों ज्ञानी मित्र उन्हें देखकर मंद मंद मुस्काए और चौथे से बोले।
देखो मित्र, हम इन हड्डियों पर अपनी विद्या के इस्तेमाल से अब एक चमत्कार करेंगे, फिर बताना क्या तुम अपनी बुद्धि से यह कर सकते हो?
यह कहकर अपनी विद्या पर घमंड करने वाले तीनों मित्र हड्डियों से कुछ तो करने लगे। पहले ने हड्डियों को जोड़कर उनसे एक ढांचा तैयार कर दिया। दूसरे ने भी अपनी विद्या आजमाई और उस ढांचे पर मांस, खाल और रक्त संचार की व्यवस्था कर दी। अब वो बिखरी हुई हड्डियां बिल्कुल एक मरे हुए शेर के समान दिख रही थीं। तीसरा मित्र भी अपनी विद्या का परीक्षण करना चाहता था। वह बोला।
अब देखना मैं अपनी विद्या से कैसे इस मृत जानवर को जीवित करता हूँ।
तभी चौथा अनपढ़ मित्र बोल पड़ा।
ठहरो मित्र, यह मृत जानवर शेर है, इसमें प्राण मत डालो, नहीं तो यह हम सबको खा जाएगा।
तीसरे मित्र ने जवाब में कहा।
लगता है तुम्हें हम तीनों की विद्या से ईर्ष्या हो रही है, इसलिए मुझे अपनी विद्या का सफल परीक्षण करने से रोक रहे हो।
यह बोलते हुए उसने शेर को जीवित करने के लिए मंत्र पढ़ने चालू कर दिए। चौथा अनपढ़ मित्र उसे रोकता रहा, पर जब वह नहीं माना तो दुखी मन से वह पेड़ पर चढ़ गया। मंत्रों के असर से कुछ देर में शेर जिंदा हो उठा। उसने झपट कर तीनों मित्रों को मार डाला और वहां से चला गया। चौथा अनपढ़ मित्र यह देखकर बड़ा दुखी हुआ और शेर के जाने के बाद पेड़ से उतरकर अकेला ही अपने रास्ते निकल गया। तो बताओ, अब किसे समझदार कहोगे आप?
दीदी, इस कहानी में तो अनपढ़ व्यक्ति ही पढ़े लिखों से ज्यादा समझदार निकला। बाकी तीनों के पास गजब की विद्या थी, परंतु उन्हें उस पर घमंड करना नहीं चाहिए था। अगर वे अपनी विद्या के साथ बुद्धि का भी प्रयोग करते तो अनपढ़ मित्र पर प्रभाव जमाने के चक्कर में शेर को जिंदा कर कर अपनी जान न गंवाते। अनपढ़ मित्र ने तो बुद्धिमानी दिखाई और पेड़ पर चढ़कर बच गया।
बिल्कुल सही कहा। उन तीनों मित्रों को अवश्य ही शास्त्रों का बहुत बढ़िया ज्ञान था, मगर विद्या पर इतना घमंड भी था कि वे भूल गए कि शास्त्रों में तो यह भी लिखा है, विद्या ददाति विनयम, यानी विद्या विनय मानी नम्रता भी सिखाती है। अगर विद्या पर घमंड हो जाए तो विद्या तो रहती है, पर बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है और आपकी विद्या ही आपके विनाश का कारण बन सकती है।
यह तो बड़ी अच्छी कहानी है दीदी।
तो बताओ, इस कहानी से आपको क्या सीख मिली?
इस कहानी से हमने सीखा कि हमें विद्या पर घमंड न करते हुए परिस्थिति के हिसाब से अपनी बुद्धि लगाकर कार्य करना चाहिए, नहीं तो कभी कभार हमारी विद्या ही हमारे विनाश का कारण बन सकती है।
बहुत बढ़िया। आज के लिए बस इतना ही ज्ञान। फिर मिलेंगे। जय मां भारती।
जय माँ भारती।